सभी योग साथ को को मिरा प्राणाम आप सब का फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल योगा वैलनेस पर आज हम बात करेंगे अनुलोम विलोम प्राणायाम के बारे में दरसल हम सफर तै करेंगे अनुलोम विलोम से नाडी शोधन प्राणायाम तक नाडि शोधन प्रानायाम हम पार्शियली देखेंगे और आज की वीडियो में हम डिटेल में अनुलोम विलोम प्रानायाम जो बिगिनर्स हैं वो कैसे स्टार्ट करें बिगिनर्स के पॉइंट ओफ यू से स्टार्ट करेंगे और उसको पार्शियली नाडि शोधन प्रानाय पर में वीडियो अलग से डिटेल में बनाऊगी तो चलिए पहले देख लेते हैं कि अनुलोंग विलोंग प्रणायाम को कैसे किया जाए बिगिनर्स उसको कैसे स्टार्ट कर सकते हैं अनुलोम विलोम स्टार्ट करने के लिए सबसे फर्स्ट पॉइंट जो हमें दियान में देना है वो है हमारी सिटिंग पोजिशन अनुलोम विलोम करने के लिए हम किसी भी कमफर्टेबल पोजिशन में बैठ सकते हैं आप सिद्धासन में बैठ सकते हैं, पदमासन में बैठ सकते हैं, वजरासन में बैठ सकते हैं, अल्व पदमासन में बैठ सकते हैं, मैं इस टाइन पदमासन में बैठी हुई हूँ, जिसको गुटनों में प्रोब्लम है, वो दिवार के सारे कमर लगा कर बैठ सकते हैं, जिसक आपको दियान देना है कि आपकी गर्दन और कमर जो स्पाइन है वो एकदम सीधी हो सिकिंड पॉइंट जो है हमारी हैंड की पोजिशन आपको अपना लेफ्ट हैंड चीन मुद्रा या ज्यान मुद्रा में लेना है अंगूठे को और जो फरस्ट फिंगर हैं इंडेक्स फिंगर उनकी टीप्स को मिला लेना है अब बात आती है राइट हैड की अपने राइट हैंड को हम नासी का मुद्रा या विशन मुद्रा में रखेंगे उसको करने के लिए आपको अपने दोनों first fingers को थम के root पर मिला लेना है और ring finger और सबसे छोटी fingers दोनों आपस में मिली हुई straight रहेंगी कुछ लोग इसको वायू मुद्रा में भी रखते हैं वो आपकी इच्छा है आप विश्नु मुद्रा या नासी का मुद्रा और वायू मुद्रा से कर सकते हैं यह हो गई हमारी hands की position अब कमर गर्दन सीधी और आँखों को आप कोमलता से gently close करेंगे मैं अभी eyes open करके आपको दिखा रही हूं सबसे पहले हम करेंगे अनुलोम विलोम beginners को कैसे start करना है हमारा inhale और exhale का क्या ratio रहेगा inhale और exhale का ratio हम one is to one ratio रखेंगे अब one is to one ratio से हमारा क्या मतलब है कि हम starting में three count तक inhale करेंगे और three count तक exhale करेंगे इसके बाद आता है point कि हमें कैसे breathing करनी है कौन से nostril से breathing करनी है breathing हमें start करनी है left nostril से left nostril से सांस अंदर भरी right से exhale किया फिर right से inhale किया और left से exhale किया ये बनता है हमारा एक round अब मैं आपको करके दिखाती हूं कैसे करना है right nostril को thumb से close किया और left nostril से inhale करेंगे three count तक one, two, three then ring finger से close किया left nostril को और right से exhale किया three count तक one, two and three इसके बाद right से inhale करेंगे one, two, three right nostril close and left से exhale करेंगे three count तक one, two, three ये हुआ हमारा one round इस तरीके से हमें starting में five to ten rounds करने हैं अभी अपने जो अनुलोम इलोम किया है वो बिगनर्स के लिए किया है one is to one रेशो में मतलब आपने three count तक inhale किया और three count तक exhale किया हमने breath को retention नहीं किया है breath को अपनी सांसों को आपको रोकना नहीं है सिर्फ आपको inhale करना है और exhale करना है अब जब आपको इसकी थोड़े दिनों तक practice हो जाएगी कुछ दो या तीन हफते तक आप इसकी practice करेंगे उसके बाद हमें ratio को change करना है हम ratio change करेंगे one is to two का ratio one is to two का ratio का क्या मतलब हुआ कि हम three count तक inhale करेंगे और six count तक exhale करेंगे देखते हैं कैसे करते हैं अपने right hand को विश्नु मुद्रा में करेंगे और right nose को close करेंगे right thumb से left से inhale three count के साथ one two three close left nostril right से exhale six count तक one two three four five six that right से inhale three count तक one two three right close then left से exhale six count तक one two three four five six यह हुआ हमारा one round इसी तरीके से आप 10 round तक कर सकते हैं और अनुलोम विलोम हम five minutes से लेके जो beginners हैं five three minutes four minutes या five minutes तक करने का practice करें और हम इसको 15 minutes तक कर सकते हैं अनुलोम विलोम प्रनायाम को नाड़ी शोधन प्रनायाम भी कहा जाता है लेकिन नाड़ी शोधन प्रनायाम यह जब कब बनता है जब इसको हम सांसों को रोगने के साथ करते हैं हमने inhale किया breathing को hold किया और उसके बाद exhale किया तो breathing का ratio क्या रहेगा one is two four is two two नाड़ी शोधन प्रनायाम आप तभी करें जब आप अनुलोम विलोम करने में expert हो जाए one is two four is two two का क्या मतलब है अगर हमने one का मतलब one ratio अगर हमने four count तक inhale किया है then sixteen count तक आपको hold करना है और eight count तक आपको exhale करना है यह हो जाता है नाड़ी शोधन प्रनायाम actually नाड़ी शोधन प्रनायाम भी यह partial होगा अगर हम पूरे नाड़ी शोधन प्रनायाम की बात करते हैं तो वो हम अंते कुम्बक और बाईय कुम्बक के साथ करेंगे और तीनों बंद के साथ करेंगे जलंदर बंद मूल बंद और उडियान बंद योग की बाशा में पूरग कुम्बक रेचक तीन वर्स आते हैं पूरग मींस है इनहेल करना सांस को अंदर बलना कुम्बक सांस को रोग के रखना कुम्बक में भी दो पूइंट आते हैं अंते कुम्बक और बाईय कुम्बक वो हम लेटर किसी वीडियो में डिसकस करेंग and then है रेचक, रेचक means exhale करना या स्वाश को छोड़ना, एक बार मैं आपको नाड़ी शोधन प्रनायाम, 1 is to 4 is to 2 रेशो के हिसाब से करके दिखाती हूँ, नाड़ी शोधन प्रनायाम करने के लिए मैं अपना लेफ्ट हैंड से चिन मुदरा में रखना है और राइट हैंड को विष्णु मुदरा में ले लेना है, राइट नोस्ट्रिल को राइट थम से क्लोज करेंगे और लेफ्ट से 4 काउंट तक इनहील करेंगे, आस ऐस चोज़े, ऐस चोज़े, एस चोज़े, लेफ्ट नोस्ट्रिल को अपन किज़े और इक्सेल किज़े, eight count then. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Then inhale through the right nostril up to four count. One, two, three, four. Close the right nostril and hold the breath for sixteen counts. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen and then open the left nostril and exhale through. Exhale up to eight counts. One, two, three, four, five, six, seven, eight. यह हुआ आपका नाड़ी शोधन प्रानायाम का वन राउंड. इस तरीके से आप five to ten राउंड कर सकते हैं. अनुलोम इलोम करते हुए हमें सबसे पहला confusion रहता है कि जब हम सांस अंदर वरेंगे पेट अंदर जाएगा या बाहर जाएगा इसके लिए सिंपल सा लोजिक है जैसे हम गुबारे में हवा बढ़ते हैं तो फूलता है और अगर हवा निकलती है तो वो पिचक जाता है इसी तरीके से जब हम सांस अंदर वरेंगे तो हमारा पेट फूलेगा पेट बाहर की तरफ आएगा आप हात रखके भी फील कर सकते हैं और जब हम सांस छोडेंगे तो पेट अंदर की तरफ जाएगा क्योंकि जो हवा हमने भरी थी वो बाहर निकल जाएगी सेकिंड पॉइंट जो हमें दियान में देना है कि हमें अनुलों मिलों करते हुए सांस भरते हुए कुछ लोग क्या करते हैं अपनी गर्दन को ऐसे ले जाते ह हैं और सांस शोड़ते हुए ऐसे करते हैं यह हमें बिल्कुल भी नहीं करना है बोड़ी में कोई मुवमेंट नहीं होगा हम जैसे बैठे हुए हैं वैसे ही रहेंगे और जो सांसों की गति है वो बहुत धीमी होनी चाहिए और हमारा पूरा दियान अपने सांस पे केंदरि के लिए आईए बात करते हैं अनुलोम विलोम से होने वाले फायदे के बारे में वैसे तो अनुलोम विलोम के अंकिनत फायदे हैं सबसे फर्स्ट पॉइंट होगा हमारा की अनुलोम विलोम हमारे शरीर में 72,864 नाडियों की शुद्धी गर्टा है इन नाडियों में से त से और यह जाती है हमारे स्पाइन के बेस तक इसी तरीके से जो पिंगला नाड़ी है वो हमारी स्टार्ट होती है राइप नोस्ट्रिल से और वो भी स्पाइन के बेस तक जाती है पिंगला नाड़ी को सूर्य नाड़ी भी कहा जाता है और यह हमारे सूर्य के स्वर को रिप् है तो अनुलोम करने से हमारे इडा और पिंगला नाडी जो अमारा लेस्ट या राइट पॉर्शन है उस में बैलेंस बनता है और ईस बैलेंस से शुषमुना नाडी एक्टिवेट होती है और शुषमिना नाडी के के अक्टिवेट होने से हम मेडिटेशन के लेवल की तरफ बढ़ने लगते हैं अब बात करते हैं नैस्ट बेनेफिट की अनुलोम विलोम हमारे ओक्सिजन इंटेक की डापसिटी को बढ़ाता है और CO2 को बोड़ी से रिमूव करता है यह ब्लड सर्कुलेशन को भी करता है और एंजईटी ओर डिप्रेशन को दूर करता है अनुलोम विलोम की रेगूलर प्रैक्टिस से आपकी कामनेस या जो शान्त रहने की आदर है वो इंक्रीज हो जाती है और आप तanavya डिप्रेशन से दूर रहते हैं अनुलोम विलोम करने से आप हमारीгорी पड़ेЯ नहीं पीज़ों श्रीज भाला करन से मन शरीर और हमें तालमेई बैटर हो जाता है जिसकी वजह से हम् चीजों पर स्टोकस करने कि आपासिटिती इंक्रीज ओजात है हमें कोई भी विमारी हो जैसे Запास से अर्भाई टीस हैं है, siati का है, high cholesterol का problem है, even cancer है, ya brain tumor है, जितनी भी हमारी एसाध्य रोग है, उन सबी में हम अनोलोम विलोम की practice कर सकते हैं, बस हमें breath को hold नहीं करना है, सिर्फ आपको देरे-देरे inhale करना है और exhale करना है, Diabetes हैं जिसको Pancreas की problem है सभी लोग Anolome Wiloam की practice कर सकते हैं बस आपको ये कब नहीं करना है अगर आपको recently कोई heart surgery हुइ है abdominal surgery हुई है या brain surgery हुई है Just after surgery आपको नहीं करना है आप किसी expert से सला लेके इसको start कर सकते हैं तो ये था अनुलोम विलोम और नाडी शोधन प्रनाया में मैंने आपको अंतर बताया, इस वीडियो में मैंने अनुलोम विलोम पर फोकस किया है, नाडी शोधन के लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगी, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को ला प्लेकर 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 गिता हुए यह वीता है